Hello friends, mutual fund distributors helpline video series में मैं Saurabh Khati आपका स्वागत करता हूं। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डेटा है जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। This is about mutual fund industry का डेटा। ये डेटा का सोर्स है AMFI, association of mutual funds in India. ये क्वार्टरली डेटा पब्लिश करते हैं और ये डेटा जो है दिस इज 30 जून 2020 का। तो this is the second part of the video. पहला पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो वो भी आप देख लीजिए। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि Equity Mutual Fund से रिलेटेड क्या डेटा हमारे पास में एम्फी की तरफ से मिला हुआ है। तो चलिए देखते हैं। दिस इज, ये देखिए, growth and equity oriented schemes, ठीक है। इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले ये जो कॉलम है ये AUM का है और ये है नंबर ऑफ Folios का। तो टोटल Mutual Fund Industry में कितने Folios है? तो नौ करोड़ पंद्रह लाख बयालीस हजार Folios है एज ऑन थर्टी जून 2020। नौ करोड़ पंद्रह लाख Folios है। उसमें से ये इक्विटी Folios कितने हैं? तो सिक्स करोड़ फिफ्टी फोर लाख, ये देखिए, ठीक है, six crore fifty four lakh seventy nine thousand seven seventy four ये Folios है इक्विटी स्कीम्स के, ठीक है। इसमें से अगर हम रिटेल फोलियो की बात करें तो रिटेल फोलियो है छः करोड़, ठीक है। ये बाकी का आगे का फिगर आप देख लीजिए। सो छः करोड़ जो है ये हमारे पास में रिटेल Folios है। H N I's high net worth individual, इनका डेफिनेशन क्या है? तो दो लाख रुपए से ज़्यादा जिन्होंने पैसे डाले हुए हैं वो एच एन आईज है, ठीक है। सो उनका ये फिगर है। अभी आपको एक मज़े की बात बताऊं कि ये Folios है, ठीक है, ये नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स नहीं है। तो छः करोड़ चौपन लाख या छः करोड़ पकड़ लीजिए, तो छः करोड़ Folios खुले हैं इक्विटी में रिटेल कैटेगरी में, दो लाख से नीचे जिन्होंने पैसा डाला है उन्होंने। अभी एक इन्वेस्टर के पास में कोई अगर Mutual Fund में पैसा लगाता है तो एक स्कीम में थोड़ी लगाता है, वो अगर एक लाख रुपया होगा तो दो स्कीम में या तीन स्कीम में डिवाइड करता है या उससे भी ज़्यादा एट टाइम्स। सो अगर हम अभी मान लें कि एक इन्वेस्टर ने तीन स्कीम में इन्वेस्टमेंट किया है तो तीन अलग अलग फोलियो खुले, ठीक है, अलग अलग एएमसीज के। तो अगर ये छः करोड़ Folios है इक्विटी के, ठीक है, रिटेल वाले, तो इसमें से अगर हर एक इन्वेस्टर के पास में तीन Folios है, मतलब सिर्फ दो करोड़, ठीक है, छः करोड़ डिवाइडेड बाय तीन, मतलब दो करोड़ लोगों ने ही अभी तक Mutual Fund में इक्विटी रिटेल इन्वेस्टर ने सिर्फ दो करोड़ रिटेल इन्वेस्टर ने Equity Mutual Fund में पैसे लगाए, आइदर बाय एसआईपी और वन टाइम, ठीक है। भारत का पॉपुलेशन कितना है अपना? 130 करोड़।
130 करोड़ के पॉपुलेशन वाले देश में सिर्फ 2 करोड़ लोगों ने ही Equity Mutual Fund में रिटेल इन्वेस्ट निवेशकों ने पैसे लगाए हैं। तो ये आप स्कोप देखिए कि कितना ज़्यादा स्कोप है। भारत में अभी Mutual Fund सही है, ये कैंपेन चल रहा है, ठीक है, सचिन तेंदुलकर ने एडवर्टाइज की है, तो धीरे-धीरे अवेयरनेस बढ़ रहा है। लेकिन आप अगर industry में बने रहेंगे तो आने वाले दिनों में, क्योंकि बैंक एफडीज़ के इंटरेस्ट रेट बहुत कम हो गए हैं, तो आने वाले दिनों में लोगों के पास में Mutual Fund ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। और Mutual Fund ये, ये रिटेल इन्वेस्टर के लिए ही बना हुआ है। क्या आपको पता है कि एसआईपी 100 रुपये से भी होती है? सभी स्कीम में नहीं होती, कुछ-कुछ स्कीम में ये अलाउड है। तो 100 रुपये की एसआईपी तो भारत में कोई भी कर सकता है आज के तारीख में, बराबर है कि मतलब पैन बेस ही केवाईसी चाहिए ऐसा नहीं, आधार बेस भी केवाईसी हो सकती है, ठीक है। तो industry का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, पॉपुलेशन के वाई कंपैरिजन में देखेंगे तो बहुत कम लोगों ने अभी तक निवेश किया है। इस सीरीज़ के बारे, ये सीरीज़ के ज़रिए हम आपको और भी जो डेटा है, एनालिसिस, वो हम आपके साथ में शेयर करेंगे। सो, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए। और एक जानकारी आपको देनी है कि Mutual Fund Distributors को नॉलेज प्रोवाइड करने के लिए हम ये चैनल चलाते हैं। सो, एक हमने एक सीरीज़ बनाई है, प्रोडक्ट नॉलेज सीरीज़। एग्ज़ाम तो पास हो गए, लेकिन एग्ज़ाम पास होने के बाद में अभी काम कैसे करना है, प्रोडक्ट के बारे में जानकारी कहाँ से मिलेगी, तो हमने एक सीरीज़ बनाई है। ये पेड सीरीज़ है, जस्ट 199 रुपीज़ में सारे Mutual Fund के प्रोडक्ट्स को जो सेबी ने कैटेगराइजेशन किया है उसके आधार पे हमने वो सीरीज़ बनाई हुई है। तो चैनल पे मेंबरशिप सेक्शन में जाके आप उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया हुआ है, फील फ्री टू कॉल। साथ में आगे बढ़ते हैं और ग्रो करते हैं। अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। Till then stay tuned.